Hello frnd, kaise ho aap sab log। Frnd, स्वागत है आपका मेरी नई वीडियो में। फ्रेंड, आज की मेरी यह वीडियो उन सभी मेंबर के लिए है जिनका कंपनियों में ESI करता है, क्योंकि फ्रेंड ESI ने अपने पोर्टल पर एक नया ऑप्शन और ऐड कर दिया है, Aadhaar seeding for IP and dependents का। मतलब फ्रेंड, जो भी ESI मेंबर है उनको अपना आधार कार्ड अपडेट करना पड़ेगा और साथ में उनकी फैमिली मेम्बर का भी। फ्रेंड, यहाँ पर आप देख सकते हैं ESI ने सर्कुलर भी जारी कर दिया है उन सभी कंपनियों के एम्प्लॉयर के पास जिनकी mail आईडी ESI में रजिस्टर है। फ्रेंड, मेरे पास भी आज ही मेल आई है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद जैसे ही मैं एरो पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर सारी कंपनियों की मेल आईडी आ जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी भी मेल आईडी है Ashu Esi के नाम से, जो ESI office SRO Rohini से श्री राजेश कुमार जी ने एसएसओ मतलब सोशल सिक्योरिटी ऑफिसर है, उन्होंने भेजी है। तो फ्रेंड, अगर आपका भी ESI करता है तो जल्द से जल्द अपना आधार नंबर और फैमिली का आधार नंबर अपडेट करा ले। फ्रेंड, यहाँ पर आपको एक बात ध्यान रखनी है, जो आपके और आपकी फैमिली के आधार कार्ड है और उसमें जो मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर चालू होना चाहिए, क्योंकि आधार नंबर डालते ही ओटीपी सेंड हो जाएगा जो भी आधार कार्ड में रजिस्टर मोबाइल नंबर है। उसके बाद ओटीपी को वेरीफाई करना होगा जब भी आपका आधार नंबर अपडेट होगा, नहीं तो फ्रेंड आपको मेडिसिन लेने में प्रॉब्लम आ सकती है। एक दो बार तो डिस्पेंसरी वाले दे देंगे, लेकिन बार बार वो भी मना कर देंगे। इसलिए फ्रेंड जल्द से जल्द अपडेट करा ले आधार कार्ड अपनी और अपनी फैमिली का। फ्रेंड, जैसे ही आपका आधार नंबर ओटीपी से वेरीफाई होगा, उसके साथ साथ आपका A B H A number और A B H A address भी जनरेट होगा। मतलब friend A B H A number और A B H A address, friend इसका मतलब होता है Ayushman Bharat health account number और एड्रेस। फ्रेंड, अब यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, ये आपका ई पहचान कार्ड है। इसमें यहाँ पर एक ऑप्शन है A B H A number और नीचे है A B H A address का। अभी इस मेंबर का ना तो आधार नंबर अपडेट है और ना ही A B H A number. जब यहाँ पर एन ए शो कर रहा है, आपके ई पहचान कार्ड में भी यहाँ पर एन ए शो कर रहा होगा। फ्रेंड, अब आप यहाँ पर दूसरा ई पहचान कार्ड देख सकते हैं जिसमें अपडेट हो रखा है A B H A number और A B H A address. उसके बाद नीचे आधार नंबर भी वेरीफाई दिखा रहा है। तो फ्रेंड, आप अपना जैसे ही आधार नंबर अपडेट करेंगे तो आपके ई पहचान कार्ड में भी यहाँ पर शो करने लग जाएगा। फ्रेंड, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आधार नंबर कैसे अपडेट होगा और कैसे A B H A number और एड्रेस जनरेट होगा। I hope friend कि आप सारी जानकारी अच्छे से समझ गए होंगे। फ्रेंड, अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ में बेल आइकॉन, जिससे आपको आगे भी इसी तरह की वीडियो देखने को मिलती रहे।